हेलो गाइस, स्वागत है आपका इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं laptop vitran yojana के बारे में। यहाँ पे स्टूडेंट्स के रेगुलर कमेंट आ रहे हैं कि सर हमारे 80 परसेंटेज है तो हमें पच्चीस हज़ार रुपये कब तक मिलेंगे। तो देखिए यहाँ पे पच्चीस हज़ार रुपये कब तक मिलेंगे इसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। आपको एक डेट बता देंगे कि आपको कब तक पच्चीस हज़ार रुपये मिल जाएंगे। और यहाँ पे जो स्टूडेंट्स का एक कॉमन कमेंट आ रहा था सभी स्टूडेंट्स का कि पेमेंट स्टेटस शो क्यों नहीं हो रहा है। अब यहाँ पे हम आपको ये भी बताएंगे पेमेंट स्टेटस शो क्यों नहीं हो रहा है। तो आप वीडियो को लास्ट तक देखें क्योंकि आज का ये वीडियो सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि आपको कब तक मिलेंगे पच्चीस हज़ार रुपये। तो आप देख सकते हैं दैनिक भास्कर की ये news है जो कि दतिया की news है तीन अक्टूबर की। तो यहाँ पे आप नीचे देख सकते हैं प्रदेश में होने वाले उपचुनाव को लेकर लगे आचार संहिता ने जिले के किसानों की सम्मान निधि, हायर सेकेंडरी में अस्सी फीसदी या इससे अधिक अंक लाने वाले छात्रों के लिए लैपटॉप, तो संबल के तहत घटना दुर्घटना महिलाओं के गर्भाधान से लेकर प्रसव तक मिलने वाली सहायता राशि पर अड़तीस दिन के लिए रोक लगा दी गई है। मीन्स चाहे आपकी laptop vitran yojana हो या फिर किसान सम्मान निधि है जो, या फिर अन्य संभल योजना जैसे कि अदर और दूसरी दुर्घटना के लिए जो योजनाएं होती हैं उन पर अड़तीस दिन के लिए रोक लगा दी गई है। मीन्स यहाँ पे अब पच्चीस हज़ार रुपये आपको अभी नहीं मिलेंगे। यहाँ पे अक्टूबर में आपको पच्चीस हज़ार रुपये मिलने वाले नहीं हैं। आपको पच्चीस हज़ार रुपये दस नवंबर के बाद मिलेंगे, मीन्स अड़तीस दिन। यहाँ पे उनतीस सितंबर को आचार संहिता लागू की गई थी, इसलिए दस नवंबर के बाद आपको पच्चीस हज़ार रुपये दिए जाएंगे। आपको दस नवंबर तक का इंतजार करना होगा। और आप नीचे यहाँ देख सकते हैं पच्चीस सितंबर को सीएम शिवराज सिंह चौहान ने हायर सेकेंडरी परीक्षा में पचासी फीसदी या इससे अधिक अंक लाने वाले छात्रों को वर्चुअल कार्यक्रम के माध्यम से सम्मानित किया था। जिले के एक सौ तिरसठ छात्रों को यह सम्मान मिला था। जिले के मतलब दतिया जिले के एक सौ तिरसठ छात्रों को सम्मान मिला था और दो सौ छात्र ऐसे थे जिनके अस्सी परसेंटेज प्लस थे। तो अब इनको भी आगे पच्चीस हज़ार रुपये दिए जाएंगे। तो यहाँ पे आपको दस नवंबर के बाद पच्चीस हज़ार रुपये मिल जाएंगे, एक कंफर्म है, और पच्चीस हज़ार रुपये मिलेंगे जिन स्टूडेंट्स के अस्सी परसेंटेज हैं या फिर उससे अधिक अंक हैं। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं पेमेंट स्टेटस के बारे में, जिसको लेकर स्टूडेंट बहुत परेशान है कि पेमेंट स्टेटस शो क्यों नहीं कर रहा है। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ अभी कंफर्म नहीं है कि आपको पच्चीस हज़ार रुपये कब तक मिलेंगे। जब कंफर्म हो जाएगा कि इस डेट तक मिलेंगे या फिर इस वीक में मिलेंगे, तब आपका पेमेंट स्टेटस शो होने लगेगा। तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आपके ऑलरेडी जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो स्कूल ने सबमिट कराना शुरू कर दिए हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स की बैंक अकाउंट डिटेल अपडेट कर दी गई है ताकि पच्चीस हज़ार रुपये उनके बैंक अकाउंट में डाल दी जाए। तो यहाँ पे दस नवंबर तक जो आपकी बैंक डिटेल है सभी स्कूल की, जितने भी एमपी के स्कूल हैं और जिन जिन स्टूडेंट्स के एट्टी परसेंटेज प्लस हैं, इनके बैंक अकाउंट अपडेट हो जाएंगे और दस नवंबर के बाद आपको पच्चीस हज़ार रुपये मिल जाएंगे। तो ये रीज़न था पेमेंट स्टेटस शो नहीं हो रहा है।